माँ, मैं ट्यूसन जा रहा हूँ मुझे लोटने में थोड़ी देर हो जाएगी अच्छा बेटा, जब तू आएगा तब ये तुझे गरम-गरम खाना बना कर दूँगी किसी सोच विचार में हो गया? सोच तो मैं ये रहा हूँ कि गोपाल की महनत रग लाएगी और मुझे भरोसा भी है कि वो इंजिनिरिंग के दाखिले के इंतहन में पास भी हो जाएगा ये तो बहुत खुशी की बात है, इसमें सोच विचार कैसा? गोपाल की इंजिनिरिंग कॉलिज की पढ़ाई का खर्चा कैसे लिख लेगा? यही सोचता, खेत अब हमारे इतनी उपज नहीं देते, पूरी महनत करने के बाद भी फसल कम होती जा रही है जबकि हमें तो चाहिए जादा उपज और जादा आमदनी मैं घर में खर्चा कम करके कुछ बज़त करूँगी, नहीं होगा तो करजा ले लेंगे ये कोई एक दो दिन की बात नहीं है, पूरे चार साल की पढ़ाई है और अपनी ही आमदनी बढ़नी चाहिए और एक किसान की आमदनी तो खेती से भी बढ़ेगी मेरी मानो तो एक बात बोलू, पिछली बार जब हम मोसी की लड़की की शादी में उनके गाउं में गए थे तो मोसी बता रही थी कि हरिया और गाउं वाले अपने खेतों में गिरते भी उपज़को लेकर परिशान थे इस बार तो उनके खेतों की फसल पूरे जिले में सबसे अच्छी हुई है हाँ, वही तो वो कह रही थी उन्होंने वो किर्बको वाले है ना उनसे अपनी फसल के बारे में सला ली थी अच्छा, ठीक है मैं भी अगली बार हरिया के साथ किर्बको के किर्शी परामर्श केंदर में जाकर अपने खेतों और फसल के बारे में बात करूँगा देखाव नमस्कार डॉक्टर साथ ये रामेश्वर है ये उनकी पत्नी गाउं अटेरना जिला सोनी पत्से आये है डॉक्टर साथ मैं वो किसान हूँ जिसके खेत उससे नराज हो गए चितनी भी मेहनत करो पर खेत अब उतनी उपज नहीं देते भै हम लगातार अपने खेतों से कोई ना कोई फसल लेते रहते हैं उन फसलों के साथ जमीन का पोशक तत्व भी निकलता जा रहा है यानि खेत में फसल के लिए खुराक कम होती जा रही है और इस तरह से हमारी फसल कमजोर, दाना भी कमजोर और बिलकुल बेचमग होता है इन पोशक तत्वों की कमी की भरपाई कैसे करें? हर फसल के लिए पोशक तत्वों की आवशकता अलग-अलग मात्रा में होती है सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जाच कराके भूमी में कितनी मात्रा में पोशक तत्व हैं उसका पता लगाते हैं और फिर फसल की आवशकता पूरी करते हैं फसल को कुल कितनी पोशक तत्व की आवशकता होती है? हसल को जो आवशक पोशक तत्व चाहिए उनकी कुल संखिया है 16 तीन तत्व आक्सिजन, हाइड्रोजन और कार्बन तो हवा और पानी से मिलते हैं जिनके बारे में हम बिल्कुल चिंता नहीं करते हैं तीन प्रमुख तत्व नाइट्रोजन, फासफोरस और पोटाश हैं जिनकी ज्यादा मात्रा में जरूरत होती है तीन गोण तत्व हैं केल्शियम, मेगनेशियम और सलफर बाकी साथ सुक्षम तत्व हैं जिंक, कौपर, आईरन, मेगनीज, बोरोन, मौलीबिडनेम और क्लोरिन जो तत्व भूमी में प्रियाप्त हैं उन्हें हम उपर से नहीं देते लेकिन जिन तत्वों की भूमी में कमी हैं उन्हें हम अलग से देते हैं संतुलित उर्वरक उप्योग से पोदों में बिमारी, कीडों और सूखे के परतिरोधक शमता बढ़ जाती है इससे फसल की गुणवत्ता, स्वाद, सुगंद, आकार पर भी असर पढ़ता है इससे उपज में बढ़ोत्री के साथ गुणवत्ता भी बढ़ती है फसल का बाजार में भाव भी ज्यादा मिलता है भूमी में जिवांश की मातरा बढ़ने के साथ भूमी के स्वास्त को भी बनाए रखा जा सकता है ठीक है डॉक्टर साथ, सबसे पहले हम आपसे मिट्टी की जाच कराएंगे और ये पता लगाएंगे के हमारी मिट्टी में कितने पोशक तत्व है फिर आपसे मिलेंगे ये हैं डॉक्टर राजेश, मृदा वग्यानिक और ये हैं रामेश्वर और इनकी पतनी देव की और ये हैं हरिया डॉक्टर साथ, ये हमारे अटेरना गाओं के प्रधान जी और ये हैं अटेरना के ग्राम वासी और भाईयो ये डॉक्टर साहब कृपकों से आये है रमेशवर जी आपकी खेत की मिट्टी की जांच की गई है ये है आपकी खेत की मिट्टी का स्वास्तकार्ड सबसे पहली बात तो ये है कि आपकी खेत की मिट्टी में जिवांश की बहुत कमी पाई गई है डॉक्टर साब मैं अपने खेत में फसल को यूरिया और डियेपी दे रहा हूँ तो क्या इससे मेरी फसल को पूरी खुराक नहीं मिल रही देखे इन खादों से दो ही पोशक तत्व नाइट्रोजन और फॉस्फोरस मिले तीसरा तत्व पुटाश तो मिला नहीं इन तीन तत्वों के अलावा आपके खेत के लिए दो और तत्वों जिंक और सलफर की भी सिफारिश हुई है डॉक्टर साब इतनी खादे डालने से तो खर्चा और भी बढ़ जाएगा फॉसल की आवशक्ता के आधार पर खाद डालने से सभी तत्वों का प्रभावी उपयोग हो जाता है उत्पादन पूरा मिलता है और लाब बढ़ता है ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि फॉसल की बढ़वार और पैदावार उस तत्व की कमी से रुप जाती है जो फसल को नहीं मिल रहा है आपका मतलब है कि जिन तत्व की शिफारिष की गई है अगर उन तत्व को नहीं डाला गया तो दूसरे वो तत्व जिनका उपयोग किया गया है उन पर किया गया खर्चा भी बेकार हो جाते है पोशक तत्वों के असंतुलित उप्योग से फसलों को नुक्सान भी हो सकता है वो कैसे? वो इस तरह हैं कि नाइट्रोजन फसलों के उत्कों को रज़दार और कोमल बनाता है जिसके कारण पोधों में नाशी जीव और बिमारियों के आक्रमन के मोगे बढ़ जाते हैं फसलों का वनस्पतिक बढ़वार तो अधिक होती है लेकिन पकने में देरी लगती है लेकिन पोटाश तत्व मौजूद रहने से पोधों में नाशी जीव और बिमारियों के विरुद प्रतिरोधिता और शेहनशीलता बढ़ जाती है इसी तरह से फासफोरस से पोधों की जड़ों का विकास होता है और उनके पकने में जल्दी होती है साथ ही ये फसलों के दाने को भी मोटा करता है ये बात तो समझ में आगई डॉक्तर साब के हम यूरिया और डीएपी देकर अपनी फसल में दो ही तत्व दे रहे थी और बाकी तत्व हमारी फसल जमीन से पूरा कर रही थी जो कि हमने डाले ही नहीं उनकी जमीन में कमी हो गई जिसकी वज़े से हमें उपज कम मिल रही है लेकिन इसकी वज़े से जमीन की भौतिक दशा पर कैसे असर पड़ सकता है? हमारी जमीन तो वैसी की वैसी है जैसी पहले थी जीवांश खात से भूमी में भूरभुरा पनाता है भूमी भुरभुरी रहेगी तो उसमें हवा का संचार ठीक रहेगा जीवांश के कारण भूमी में पानी को सोक कर रखने की क्षमता बढ़ जाती है इसके अलावा जीवांश खाद की वज़ा से भूमी में रासाइनिक तत्वों से दिये गए पोशक तत्वों की उपलब्धता भी बढ़ जाती है जीवांश खादों का उपयोग बंद करने से हमें खेती में बहुत नुकसान उठाना पड़ रहा है मिट्टी की भौतिक, रासाइनिक और जैविक सनचना ही गड़ बढ़ा रही है अब स्थिती ऐसी हो गई है कि भरपूर फसल लेने के लिए हमें रासाइनिक खादों के साथ साथ जैविक खादों का उपयोग करना आवश्यक हो गया है डॉक्टर साथ क्या हम जितना खाद अपनी खेत में डालते हैं क्या वो हमारी फसल को मिल जाता है आपको ये बताना चाहूंगा कि नाइट्रोजन का प्रभावी उपयोग केवल 50 प्रतिशत ही है और धान की फसल में तो इसका प्रभावी उपयोग 30 प्रतिशत तक ही रह रहा है इसका मतलब ये कि आधे से ज्यादा नाइट्रोजन का खर्चा बेकार हो रहा है और ये नाइट्रोजन पौधों में ना जाकर पर्यावरण के पानी या वायू में जा रहा है फॉस्फोरस का प्रभावी उपयोग और भी कम है 20-25 प्रतिशत जबके फॉस्फोरस एक महंगा तत्व है पोटाश का प्रभावी उपयोग 70 प्रतिशत तक रहता है सूक्ष्म तत्वों का प्रभावी उपयोग 2-5 प्रतिशत ही रहता है डाक्टर साब, खाद का सही यानि प्रभावी उपयोगों इसके लिए क्या-क्या महत्रपूर्ण बाते हैं? सिर्फ खाद की मातरा उसे देने का तरीका और समय पर ही ध्यान नहीं देना है दूसरी किर्शी करियाओं का भी ध्यान रखना होगा उर्वरकों के सही उपयोग के लिए सही किस्म का चुनाव, समय पर भुवाई, खर्पतवार नियंतरन और सिचाई परबंधन पर भी ध्यान रखना होगा इन बातों पर अतिरिक्त खर्च नहीं आता लेकिन थोड़ी सी सूजबूद से ही हम किर्शी आदानों का सही उपयोग कर सकेंगे और साथी साथ हमारी उत्पादन भी बढ़ेगा उर्वरक के साथ साथ हर संभव FYM, कंपोस्ट, जैव उर्वरक हरी खाद आदी का उपयोग करने से मृद्धा स्वास्त में सुधार होता है एवं पोशक तत्मों के एकिकरत उपयोग से उर्वरक की उपयोग शमता में विर्धी होती है उर्वरक कब-कब और किस तरह देना चाहिए डॉक्टर सहाब? नाइट्रोजन की आधी से एक्तियाई मात्रा, फासफोरस और पोटास की पूरी मात्रा बिजाई के समय देनी चाहिए बचोहि नाइट्रोजन की मात्रा को फसल की वानस्पतिक बढ़वार और फूल आने की अवस्था में देनी चाहिए सूक्षम तत्वों से पहले गौर तत्व जैसे के सलफर, मैगनीशियम और केलशियम की चर्चा करते हैं सलफर की खादों में जो पानी में कम घुलनशील हैं या जिन्हें पौधे सीधे ग्रहन कर सकें उस रूप में नहीं तो उन्हें विजाई से लगभग 15 दिन पहले खेत में भूमी की तयारी करते समय डालना चाहिए आम तोर पर अपने खेद में हम खाद को बिखेर कर देते क्या ये सबसे सही तरीका है आपको ये तो मालूम ही है कि पोदे जडो दुआरा खुराग ग्रैंड करते हैं तो खाद देने के किसी भी तरीके की कोशिश यही होनी चाहिए कि खाद जड़ शेतर में रहे शुरू में तो जडों का फैलाव ज्यादा नहीं होता तो खाद बीज के नीचे लगबग 5 सेंटीमीटर गहरी तथा 2 से 3 सेंटीमीटर एक तरफ होगी तो अंकुरन के बाद जैसे ही जड़े बनेंगी उन्हें पोशक तत उपलब्द हो जाएंगे नाइट्रोजन की खाद के साथ खेत में जल प्रबंध का विशेश महत्व है यदि आपने फसल को जड़क शेतर से अतिक गहराई तक गीला करने का पानी उपयोग किया है तो इसका मतलब है कि घुलन शील होकर नाइट्रोजन जड़क शेतर से नीचे पहुँच जाएगी और पौधों को ये खाद उपलब्ध नहीं रहेगी यही कारण है कि बहुत सी बार खासकर नहरी खेतरों में सिचाई के बाद फसल नाइट्रोजन की कमी की लक्षन दिखाई देती हुई पीली दिखाई देती है इसलिए नाइट्रोजन की खाद के साथ सिचाई भी नियंत्रित होनी चाहिए खड़ी फसल में नाइट्रोजन विखेरने के बाद यदि वो कुछ समय तक सूरिय की रोशनी में खुली पड़ी रहे तो उसके वायो मंडल में गलीन होने की संभावना अधिक रहती है ये बहुत अच्छी बात बताई आपने हम तो सोचते थे कि खेतों को ज्यादा खाद दो और ज्यादा पानी दो आप ऐसा करो हमारे किसान सेवा केंदर पर आ जाओ वहां खाद के अलावा अच्छा बीज और दवाई भी मिलेगी और समय समय पर जानकारी भी और हाँ अगर आप कोई और जानकारी चाहते हो तो हमारे टेलिफून नंबर 012-253-5628 और एमेल कृशीप्रामर्श at kripco.net पर संपर्क कर सकते हो कर संपर्क कर सकते हो अख़पार पढ़ लिया क्या? मैं चाय लेकर रही हूँ आपके लिए अच्छा अच्छा गोपाल के बापू अब क्या कहते हो इस खेती के बारे में? संतुलित और समन्वित और वरक के उप्योग से मिट्टी के स्वास्त को बनाए रखकर स्वस्त और भरपूर फसल, प्रदूशन रहित पर्यावरन और इसके साथ आर्थिक लाब और साती साथ किसान की खुशाली किसान को और क्या चाहिए? अरे इसी से तो गोपाल को इंजीनियर बनाने का हमारा सपना साकार हुआ हम सभी किसानों को खाद का प्रभावी उपयोग करना चाहिए इससे धर्ती, किसान और देश सभी समरद होंगे मेरा किसान भाईयों से को ये संदेश है कि आप खाद का जो प्रयोग कर रहे हैं अपने खेतों में उसे सो समझ के करें जो मिट्टी के आवशक्ता है जिस खाद की और जिस मात्रा में उतना ही आप इस्तमाल करें क्योंकि आज देश बहुत ही उचे दाम पर खाद का आयात कर रही है और इस पर भारत सरकार सबसीड़ी दे रही है अगर खाद का हम उचित उप्योग करेंगे तो सबसीड़ी भी कम होगी और प्रोडक्शन भी पढ़ेगा उसकी उत्पाद्वक्ता में भृधी आएगा